खेसारी लाल की किस फिल्म का ट्रेलर यूट्यूब पर मचा रहा है धमाल हेलो दोस्तों, मैं सोनिका जुया, सौगत करती हूँ आपका हमारे चैनल बॉलिग्रास स्टुडियोज में दोस्तों, खेसारी लाल भोचपूरी के कैसे सूपूस्टार है, जिनका कोई भी वीडियो हो, चाए वो म्यूजिक अल्बम हो या हो उनकी फिल्म में जैसे ही यूट्यूब पर आती है, धमाल मचा कर रख देती है, उनकी फिल्मों और सौंग्स के व्यूज यूट्यूब पर मिलियन क्रॉस कर लेते हैं और अब एक और फिल्म का ट्रेलर खेसारी लाल की यूट्यूब पर वाइरल हो रहा है फिल्म का नाम है महंदी लगा कर रखना इसका तीसरा पार्ट आ चुका है इससे पहले इसके दो पार्ट बन चुके है इसके डिरेक्टर है रजनीश मिश्रा और इस फिल्म में खेसारी लाल की अपॉसर नजर आएगी एक न्यू कमर आक्टर सहर आपसा जी हाँ दोस्तों इसके जो पहले पार्ट थे उसमें रितु सिंग नजर आई थी और इस फिल्म में भी रितु सिंग होगी लेकिन इन दोनों की केमिस्टरी सहर आपसा और खेसारी लाल की केमिस्टरी इस फिल्म में दिखाए जाएगी फिल्म की कहानी के अगर बात करें तो फिल्म की कहानी में जो खेसारी लाल है वो एक बेरोजगार और निठलने का करदार कर रहे हैं और उन्हें सेहर से प्यार हो जाता है। लेकिन इनकी कमिस्ट्री में तब ट्रेलर में नजर नहीं आएगा। लेकिन फिल्म की कहानी इंट्रिस्टिंग होने वाली है और फिल्म वाकई धमाल मचाएगी आपको बता दे रजनीश मिश्रा ने एक और गाना फिल्म में लाया है जो कि पिछले पार्ट का रीमेक होगा पिछले पार्ट में जो गाना था वो था लगा के फेर अन लवली लेकिन अभी रजनीश मिश्रा ने फेर अन लवली को रिप्लेस कर दिया है वैसलीन से तो वैसलीन नाप का गाना आपको इस फिल्म में दिखेगा और वो भी जाहिर से बात है कि यूट्यूब पर धमाल ही मचाएगा वैल अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि ये जो तीसरा पार्ट है महंदी लगा के रखना का वो इसके पिछले दो पार्ट का रेकॉर्स तोड़ पाएगा क्योंकि दोनों ही फिल्म में सूपर हिट रही थी और भोजपूरी के जो दर्शक है उनमें एक हासा क्रेस है और खेसारी लाल का भी क्रेस जब से वो बिग बॉस में आये तो पूरे देश भर में ही है तो अब देखना होगा कि इसका ये जो तीसरा पार्ट है वो कितना धमाल मचा पाएगा और बॉक्स ओफिस पर कितना कलक्शन कर पाएगा दोस्तों अगर आपसे ये ट्रेलर नहीं देखा तो जरूर देखे और देख लिया तो हमें बताइए कि आपको ये फिल्म कैसी लग रही है और इस फिल्म का कितना अधजार है नीचे कॉमेंट सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल बॉलिगरास स्टूडियोस को